सो, नमस्कार सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आप सभी लोगों के अपने YouTube channel SARKARI MASTER पर। तो जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम ही है कि डेली हम लोग क्या करते हैं, शाम को एक जीएस की क्लास करते हैं, ठीक है। तो आज भी हम जीएस की एक क्लास को करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट पहले तो मैं ये कर देना चाहता हूँ, कृपया करके केवल और केवल प्रश्नों का जवाब दीजिए, जो आपसे पूछा जाए आपको केवल और केवल उसका जवाब देना है, ठीक है। आपको फालतू की चीज़ों का जवाब नहीं देना है, जो इतना पूछा जाए उतना जवाब दीजिएगा, ठीक है। और मैं ज़्यादा लोगों के नाम ले नहीं पाऊँगा क्योंकि ये क्लास थोड़ी सी जल्दी हम लोगों को निपटानी है, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज केवीएस को लेकर के एक वीडियो अपलोड किया गया। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, छोटी-छोटी गलती कर देते हैं, जिसके कारण फाइनल जब सिलेक्शन होता है तब जाकर दिक्कतें देखने को मिलती हैं और ऐसे में वो एग्ज़ाम से बाहर हो जाते हैं, ठीक है। तो आपको गलतियां नहीं करनी है, जो कुछ मैंने बताया इस वीडियो को आप अच्छी तरह देख लेना। चलिए, और ये देख सकते हो आप लोग कि कल की ये वी-, जो फ़ोटो है कल की है। तो कल काफ़ी कुछ, अ, करने को था और बहुत कुछ सीखने को भी मिला, ठीक है। तो वीएलओ की अगर आपकी ड्यूटी लगेगी तो याद रखिएगा आप लोग कि खाना पानी सब चीज़ अपने साथ में ले जाइएगा, ठीक है। तो कल फाइनली जिंदा वापस आ गया, ये बहुत बड़ी बात है। मुझे तो लगा कि यहीं पे काम तमाम हो जाएगा, क्योंकि हमारा जो एरिया था वो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव एरिया था और जहाँ पर बहुत ज़्यादा दंगे वगैरह होते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की क्लास को। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बिल्कुल तैयार होंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। जितने भी लोग अभी आ चुके हैं सभी लोगों को नमस्कार। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, ठीक है। सो अब एक चीज़ और समझ लीजिएगा, बहुत सारे लोग इस बात को लेकर के परेशान, अ, हो रहे हैं कि सर क्या केवीएस का जो पेपर है वो कठिन आएगा। देखिए केवीएस की परीक्षा पहले से और सरल कर दी गई है, सच्चाई यह है, बट आप लोगों को गुमराह किया जा रहा है ताकि आप जो पेड कोर्सेस हैं ना उनको खरीदें। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप लोग अपने आप पर भरोसा करें, ठीक है, ना कि किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग 209 नंबर की क्लास को करेंगे, मतलब आज जीएस के 209 नंबर की क्लास होगी, ठीक है। पहले नंबर का प्रश्न है कि भारतीय संविधान के विषय में दिया गया कथन किसका है। लिखा है भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक अच्छा संतुलन स्थापित करता है। क्या ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने कहा, या फिर एम बी पायल जी, पायली जी ने, केसी व्हीलर ने, या फिर किसने कहा हुआ है? प्रश्न बहुत अच्छा है, अगर आपको आता है तो बताएंगे क्या होगा यहाँ पे। देखिए यहाँ पे जो आंसर होगा K C Wheeler, option number D, ठीक है। केसी व्हीलर ने कहा कि भारतीय संविधान अधिक कठोर होने के साथ साथ अधिक लचीला भी है, ठीक है, ठीक है। तो ये बात याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार रिपीट हुआ ये, इसीलिए करा रहे हैं।
सेकंड प्रश्न पर आते हैं, लिखा हुआ कि जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित कर दिया जाता है तो निम्नलिखित में से किसको उस विधेयक पर अनुमति रोकने का अधिकार प्राप्त है? क्या वो राष्ट्रपति है, प्रधानमंत्री है, लोकसभा का अध्यक्ष है या फिर राज्यसभा के सभापति हैं? तो किनको अधिकार है? अगर हम बात करें तो ये अधिकार किसको है? ये अधिकार केवल और केवल राष्ट्रपति ऑप्शन नंबर, ठीक है, राष्ट्रपति को है। सेकंड नंबर के प्रश्न पर आते हैं, थर्ड नंबर पर आते हैं, राज्यसभा का पदीन सभापति कौन होता है? ये बहुत बार प्रश्न आता रहता है और बहुत सरल है, इसको I think आप लोग पहली बार में ही कर लोगे, ठीक है। फिर इससे रिलेटेड एक प्रश्न और पूछूँगा जिसमें आप लोगों का दिमाग घूम सकता है। तो प्रश्न है कि राज्यसभा का पदीन सभापति कौन होता है? ये होता है उपराष्ट्रपति, ठीक है। आपको ये बताना है कि अगर प्रधानमंत्री राज्यसभा में अपना बहुमत खो दे तो कितने दिन के अंदर अंदर इस्तीफा देगा, ठीक है। इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। चलें चौथे नंबर पर हम आते हैं, हड़प्पा कालीन सभ्यता स्थल लोथल कहाँ पर है? हड़प्पा कालीन सभ्यता स्थल लोथल आखिरकार कहाँ पर है? क्या गुजरात में है, पंजाब में है, सिंध में है या फिर राजस्थान में है? तो हड़प्पा कालीन सभ्यता स्थल लोथल कहाँ पर है? लोथल जो है वो कहाँ पर है? लोथल आपका गुजरात ऑप्शन नंबर है, लोथल गुजरात में, ठीक है। पाँचवें नंबर पर हम आते हैं, ऋग्वेद में उल्लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं मतलब दस राज यज्ञ का युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया था? स्टार बना लो, यूपी पीसीएस में तक ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। तो अगर हम बात करें ये कहाँ लड़ा गया था, बताइए। ये जो लड़ा गया था, अगर हम बात करें पुरुषपर्णी नदी के किनारे, ठीक है, पुरुषपर्णी नदी के किनारे लड़ा गया था और इस नदी को रावी नदी के नाम से आज के समय जाना जाता है। कौन सी नदी? रावी नदी के नाम से आज के समय अगर पूछा है आज के समय इस नदी का नाम क्या है, तो रावी नदी है, ठीक है। छठवें नंबर के प्रश्न पर आते हैं, लिखा है कि निम्नलिखित में से किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संप्रदान हुआ? वैशाली, वल्लभी, पाटलिपुत्र या फिर पावा, ठीक है। तो जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संप्रदान हुआ तो आखिरकार किसमें हुआ था? ये होगा वल्लभी में, ठीक है। तो वल्लभी में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी। सातवें नंबर पर आते हैं, निम्नलिखित लेखकों में से कौन जैन धर्म का अनुयायी था? मतलब ऐसा कौन सा लेखक था जैन धर्म को मानने वाला था, ठीक है। तो जैन धर्म को मानने वाले लेखक की अगर हम बात करें तो जैन धर्म को आखिरकार कौन सा लेखक मानता था? प्रश्न बहुत अच्छा है। जैन धर्म की अगर हम बात करें, जैन धर्म को कौन सा लेखक मानता था?
ठीक है, जैन धर्म को आखिरकार कौन सा लेखक मानता था? जैन धर्म की अगर हम बात करें तो ये जो मानता था उसका नाम क्या है? देखिए, जैन धर्म को मानने वाले लेखक कौन थे? ठीक है, प्रश्न अच्छा है। तो ये कौन थे? अगर हम बात करें जैन धर्म को कौन मानता था? जैन धर्म को मानने वाले जो थे ये थे आपके हेमचंद्र सूरी। ठीक है, Hemchandra Suri, option number B. आठवें नंबर पर हम आते हैं, एशिया के ज्योतिपुंज या फिर लाइट ऑफ एशिया। ठीक है, अगर एशिया के ज्योतिपुंज नहीं समझ रहे हो तो इतना तो समझते हो लाइट ऑफ एशिया। ठीक है, लाइट ऑफ एशिया आखिरकार किसे कहते हैं? ये कहते हैं गौतम बुद्ध जी को। ठीक है, Gautam Buddha is also known as the light of Asia, इनको लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नौवें नंबर पर हम आते हैं, लिखा हुआ कि भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन था? भक्त तुकाराम आखिरकार किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? ठीक है, प्रश्न अच्छा है। तो तुकाराम की अगर हम बात करें तो तुकाराम किसके समकालीन था? भक्त तुकाराम आखिरकार किसके समकालीन था? प्रश्न बहुत अच्छा है। देखिए, भक्त तुकाराम की हम बात करें तो भक्त तुकाराम किसके समकालीन था? भक्त तुकाराम जो था वो आपके जहांगीर और शाहजहां के समकालीन था। बट यहाँ पे आपका जहांगीर मिल रहा है तो मतलब ऑप्शन नंबर आप सी दे दो। ठीक है, यहाँ पे आपका क्या मिल रहा है? यहाँ पे आपका जहांगीर मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी, तो वो सही है। अगर यहाँ पे शाहजहां भी होता है, जहांगीर ना होता, अगर आपका शाहजहां होता तो आप शाहजहां देते। ठीक है, आते हैं अगले नंबर पर, नौवें नंबर के प्रश्न पर आते हैं। जब राजा बोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगरम साम्राज्य का शासक कौन था? जब राजा बोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना करी थी तो आखिरकार उस समय विजयनगर का राजा कौन था? ठीक है, कौन था उस समय? कौन था? राजा वेंकट द्वितीय था। ऑप्शन नंबर डी वेंकट द्वितीय उस समय का राजा था। दसवें नंबर पर हम आते हैं, लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? इंडिया हाउस, वो कि लंदन में। तो लंदन में इंडिया हाउस की अगर हम बात करें तो लंदन में इंडिया हाउस की जो स्थापना करी थी वो कब करी थी, मतलब किसने की थी? ये करी थी श्यामजी कृष्ण वर्मा ने 1905। तो याद रखें कब की थी? 1905 में, ऑप्शन नंबर ए। ग्यारहवें नंबर पर हम आते हैं, कौन स्वराज पार्टी संबंध नहीं रखता है? इनमें से कौन आखिरकार स्वराज पार्टी से संबंधित नहीं है? मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, राजेंद्र प्रसाद या फिर एन सी केलकर। तो स्वराज पार्टी से संबंधित नहीं है। तो स्वराज पार्टी की अगर हम बात करें तो स्वराज पार्टी संबंध आखिर कौन नहीं रखता, बताएंगे आप लोग।
देखिएगा, अगर हम बात करें तो मोतीलाल नेहरू थे, ठीक है। अगर मोतीलाल नेहरू थे, चितरंजन दास आपके थे, सी आर दास जो ना, चितरंजन दास थे। इसके अलावा एन सी केलकर थे, राजेंद्र प्रसाद नहीं थे, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद नहीं थे, बाकी सब थे, ठीक है। और स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में करी गई थी 1923 में इलाहाबाद में, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। आते हैं हम लोग बारहवें नंबर के प्रश्न पर आते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वायसराय काल में हुई? देखिए, अगर सीक्वेंस गलत हो रहा है नंबरिंग का तो आप लोग परेशान मत होना, ठीक है। जो प्रश्न के आगे नंबर लिखा है आपको उस हिसाब से जवाब देना है, ठीक है। कमेंट में पढ़ नहीं पाऊंगा, आप लोग रियलिटी जानते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वायसराय के काल में हुई थी? ये किसके काल में हुई थी? ये हुई थी किसके काल में? लॉर्ड डफरिन के काल में, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। लॉर्ड डफरिन के काल में बाश कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1885 में हुई थी। कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? बम्बई में हुआ था, जिसमें कुल मिलाकर के बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। व्योमेश चंद्र बनर्जी। आपको ये बताना है इनमें से कौन सा सही मेल नहीं खाता है, ठीक है। इनमें से कौन सही मेल नहीं खाता है ये बताना है आपको। प्रार्थना सभा समाज, डॉक्टर आत्माराम पांडुरंगा, आत्मीय सभा, आखिरकार क्या, ठीक है। प्रार्थना समाज की अगर हम बात करें तो प्रार्थना समाज की जो स्थापना करी थी वो इन्होंने नहीं करी थी। प्रार्थना समाज की किसने की थी बता सकते हैं आप लोग? आत्मीय सभा की देवेंद्र नाथ ने नहीं की थी, ये कितनी थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। आत्मीय सभा वाला गलत है। प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंगा, ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन, राधा स्वामी सत्संग तुलसीदास, ठीक है। तो देवेंद्र नाथ टैगोर ने नहीं करी थी, ये किसने करी थी? ये कही थी राजा राम मोहन राय ने कही 1815 में, ठीक है। आते हैं हम लोग अगले नंबर पर, चौदहवें नंबर के प्रश्न पर हम आते हैं। भारत की मुक्ति महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी, ये बात किसने कही थी? भारत की मुक्ति महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी, ये बात किसने बोली है? पहला ऑप्शन मोहम्मद अली जिन्ना, दूसरा ऑप्शन रिचर्ड एंटली, तीसरा ऑप्शन सुभाष चंद्र बोस और चौथा चर्चिल ने। तो ये बात किसने बोली थी? ये बात और किसी ने नहीं, ये बात बोली थी सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस जी ने बोला कि भारत की जो मुक्ति है, मतलब भारत को आज़ादी सो गांधी जी के नेतृत्व में नहीं है, बट रियलिटी क्या थी आप लोगों को मालूम है। पंद्रहवें नंबर पर हम आते हैं, लिखा हुआ यहाँ पर कौन सा चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है? चंबल घाटी योजना से संबंध नहीं रखता गांधी सागर, जवाहर सागर, गोविंद बल्लभ पंत सागर या फिर गोविंद सागर। तो चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है, तो आखिरकार इनमें से क्या चंबल घाटी योजना से संबंध नहीं रखता है, ठीक है। चंबल घाटी योजना से संबंधित नहीं है, क्या होगा?
ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा? देखिए चंबल घाटी से अगर हम बात करें तीन और चार, मतलब गोविंद सागर और गोविंद पंत, गोविंद बल्लभ पंत सागर, ये जो है ना चंबल घाटी संबंधित नहीं है। ठीक है, आते हैं हम लोग पन सोलहवें नंबर के प्रश्न पर हम आते हैं। लिखा हुआ है कि कौन, लिखा हुआ है कि कौन सा आंध्र प्रदेश का बंदरगाह नगर है। ठीक है, इनमें से कौन सा आंध्र प्रदेश का बंदरगाह का नगर है? ठीक है, काकीनाडा है, नेल्लौर है, विजयनगरम है या फिर आनगोले है। तो आखिरकार आंध्र प्रदेश का जो है नगर है। ठीक है, क्या लगता है? अगर हम बात करें इसकी क्या है, इसकी जो हो जाएगी काकीनाडा। काकीनाडा जो है विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में बंदरगाह है। ठीक है, कहाँ पर है ये? विशाखापट्टनम, ठीक है, आंध्र प्रदेश। सत्रहवें नंबर पर हम आते हैं। लिखा है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? सौर शक्ति, जैव पूंजी, अपशिष्ट से अर्जित या फिर लघु जल विद्युत शक्ति। तो आखिरकार भारत में निम्नलिखित में से कौन सी नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत संवर्धित संभाव्यता वाला है? तो क्या लगता है यहाँ पे? तो क्या होगा? तो यहाँ पे क्या होगा? अगर हम बात करें सौर शक्ति, ठीक है, सोलर एनर्जी है, वो ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करने की संभावना है उसमें, ठीक है, तो याद रखेंगे आप लोग। ठीक, आते हैं हम लोग अगले नंबर पर, अट्ठारहवें नंबर पर हम आते हैं। एक मिनट, अट्ठारहवें नंबर पर हम आते हैं। लिखा हुआ है कि सबसे बड़ी जनजाति आखिरकार कौन सी है? इनमें से सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? टोडा जनजाति है, गौड़ जनजाति है, गारो या फिर भील जनजाति जनजाति है। तो इनमें सबसे बड़ी जनजाति आखिरकार कौन सी है? अगर सबसे बड़ी जनजाति की बात करें, सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? देखिएगा, इसमें सबसे बड़ी जनजाति कौन सी? गौड़ जनजाति, ऑप्शन नंबर बी सबसे बड़ी जनजाति है। उन्नीसवें नंबर पर हम आते हैं। लिखा हुआ है कि भारत के किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है? भारत के किस राज्य में अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे ज़्यादा है? ये कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में है, ऑप्शन नंबर सी। बीस नंबर पर हम आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही मेल नहीं खाता है? नाथुला दर्रा अरुणाचल प्रदेश, लिपुलेख उत्तराखंड, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। तो इनमें से कौन सा मेल नहीं खाता है? देखिएगा, नाथुला दर्रा जो है ना अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, कहाँ पर है? ये आपका सिक्किम में है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए वाला गलत हो जाएगा यहाँ पर। इक्कीस नंबर पर हम आते हैं। लिखा हुआ है कि भारत में चालू जोतों का सबसे बड़ा औसत आकार क्या कहाँ पर है? पंजाब में है, गुजरात, राजस्थान या फिर मध्य प्रदेश। तो आखिरकार भारत में चालू जोतों का सबसे बड़ा आकार कहाँ पर है?
तो आखिर बात करें कहाँ पर है? यह है आपका मध्य प्रदेश में, ठीक है। कहाँ पर? एमपी में है, ऑप्शन नंबर सी। बाईस नंबर पर हम आते हैं। आखिरकार लिखा हुआ है, बाईस नंबर का प्रश्न है कि जब दोनों गोलार्धों में दिन और रात बराबर होते हैं, वो आखिरकार डेट कौन सी होती है? जब दोनों गोलार्धों मतलब नॉर्थ में और साउथ में, ठीक है, नॉर्थ और साउथ में आखिरकार जब दिन और रात बराबर होते हैं, वो दिन डेट कौन सी होती है? वो होती है आपकी 21 मार्च और 23 सितंबर, ऑप्शन नंबर सी। तेईस नंबर पर हम आते हैं, निम्नलिखित में से जनसंख्या के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा इस्लामिक राष्ट्र कौन सा है? जनसंख्या के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा इस्लामिक राष्ट्र आखिरकार कौन सा बताएँगे आप लोग, ठीक है, बोलिए जल्दी। सो यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पे आंसर हो जाएगा आप इंडोनेशिया, ठीक है। इंडोनेशिया सबसे बड़ा इस्लामिक राष्ट्र है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आते हैं हम लोग तेईस नंबर के प्रश्न पर हम आते हैं। विश्व ऊष्मायन के लिए निम्न में से कौन एक कारक है? मतलब ग्लोबल वार्मिंग के लिए आखिरकार कौन सा एक फैक्टर ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल है, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन एक रेस्पॉन्सिबल है? भट्टियों से निकलने वाली गैसें, पेड़ पौधों वाली गैस, रसोई गैस, वाहनों से निकलने वाली गैसें काफ़ी रेस्पॉन्सिबल है, ऑप्शन नंबर एक, कार्बन मोनोऑक्साइड। चौबीस नंबर पे आते हैं, महानगरों में जल स्तर वृद्धि का आखिरकार कारण क्या है? महानगरों में जल स्तर वृद्धि का आखिर मेन कारण क्या है? पहला ऑप्शन, ध्रुवीय प्रदेशों में बर्फ का पिघलना, अत्यधिक वर्षा, अमल वर्षा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो महासागरों में जल वृद्धि का आखिरकार रीज़न क्या होता है? देखिए, महासागर में अगर जल वृद्धि के रीज़न की बात करें तो बिल्कुल सिंपल है, ध्रुवीय प्रदेशों में बर्फ का पिघलना, ऑप्शन नंबर ए। पच्चीस नंबर पर हम आते हैं, वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है कैसे? मछलियों के द्वारा, सूर्य के प्रकाश के द्वारा, वृक्षों के द्वारा, फिर जंतुओं के द्वारा। तो वायु प्रदूषण को आखिरकार कैसे कम कर सकते हैं? अगर देखो वायु प्रदूषण हो रही है तो सीधी बात क्या, वहाँ पे हमको पेड़ लगा देने होंगे। जितना ज़्यादा हम पेड़ लगाएँगे उतनी जो है ना फ्रेश एयर हमको मिलेगी। छब्बीस नंबर पर हम आते हैं, प्रत्यावर्ती धारा को दृष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा को दृष्टि धारा में परिवर्तन करने वाली युक्ति को क्या कहा जाता है बताएँगे आप लोग। ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा की अगर हम बात करें, इसे करें अल्टरनेट करंट को डीसी करंट में कन्वर्ट करने के लिए हमको रेक्टिफायर की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है? प्रत्यावर्ती धारा का हिंदी में मतलब मतलब इंग्लिश में मतलब अल्टरनेट एसी करंट, ठीक है, और जो दृष्टि धारा है इसका मतलब डीसी करंट। तो एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हमको रेक्टिफायर की आवश्यकता पड़ेगी।
सत्ताईस नंबर पर हम आते हैं, पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है? पानी के अंदर हवा का बुलबुला आकर के किस तरीके से बर्ताव करता है? तो अगर हम बात करें, ये करता है कैसे? एक कॉनकेव लेंस की तरह, ठीक है, एक अवतल लेंस या फिर कॉनकेव लेंस की तरह, ऑप्शन नंबर ए। अट्ठाईस नंबर पर हम आते हैं, वह धातु जो एसिड एवं एल्कली के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन निकालता है, एसिड और एल्कली के साथ में क्रिया करके हाइड्रोजन गैस निकालता है, वो कौन सा है? वो आपका और कोई नहीं, वो आपका और कोई नहीं, कौन सा है? देखिएगा, उसकी अगर हम बात करें वो कौन सा, वो आपका जिंक है, ठीक है। तो option number A zinc. Zinc क्या करता है? एसिड एवं एल्कली के साथ में क्रिया करके हाइड्रोजन निकालता है, ठीक है। उनतीस नंबर पर हम आते हैं, स्टेनलेस, स्टेनलेस स्टील को बनाने में लोहे के साथ किस महत्वपूर्ण धातु का प्रयोग किया जाता है? एल्यूमिनियम, क्रोमियम, टिन या फिर कार्बन का। देखिए, स्टेनलेस स्टील को बनाने के लिए लोहे के साथ किस और मेटल का इस्तेमाल करते हैं? इसको किसका करते हैं अगर हम बात करें तो क्रोमियम का करते हैं, ठीक है। स्टेनलेस स्टील के साथ में क्रोमियम का करते हैं, माफ करिएगा, लोहे के साथ में हम लोग क्रोमियम का करते हैं, तब जाके स्टेनलेस स्टील बनती है। तीस नंबर पर हम आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अन्य तीन से भिन्न है? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट या फिर बॉक्साइट। आखिरकार तीन में से एक अलग क्यों है, ठीक है, ये बताना आपको। देखिएगा, ऑप्शन नंबर डी बॉक्साइट अलग है, ठीक है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का एक अयस्क होता है, अयस्क माने ओर, ठीक है। और हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और लिमोनाइट ये आपके आयरन के ओर हैं, किसके? ये आयरन के ओर हैं, ठीक है, इसलिए अलग है। इकतीस नंबर पर हम आते हैं, महिलाओं में प्रजननीय अंडाणु उत्पादन क्रिया में कौन सा हार्मोन तेजी से वृद्धि करता है? ठीक है, कौन सा हार्मोन तेजी से वृद्धि करता है बताएंगे आप लोग। एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन या फिर ए या फिर आप लोगों का जो सी वाला, तो कौन सा करता है? तो ये करता है आप लोगों कौन सा? Oestrogen hormone, option number B. बत्तीस नंबर पर हम आते हैं, लिखा हुआ है कि कौन सा पौधों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है, ठीक है, मतलब नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है, चावल और गेहूं, या फिर आपका मक्का एवं गन्ना, या फिर चना तथा अन्य दाल दलहन, या फिर आपका जूट और चावल। तो यहाँ पर क्या होगा?
तो यहाँ पे क्या होगा आंसर? यहाँ पर जो आपका आंसर हो जाएगा ये हो जाए आपका चना और अन्य दलहन, option number C. Thirty three number पर हम आते हैं, लिखा हुआ है वह दर जिस पर बैंक भारतीय रिजर्व बैंक को आधार दे, उधार देती है, ठीक है, वो रेट क्या, ये हम लोग कर चुके हैं। उस रेट को क्या कहते हैं जिसमें भारतीय रिजर्व बैंक, ठीक, आरबीआई, जिस पर बैंक भारतीय रिजर्व बैंक को उधार देती है, तो आखिरकार क्या होती है, तो उसको क्या कहते हैं, उसको बोलते हैं reverse repo rate, option number C. Thirty four number पर हम आते हैं, लिखा हुआ है प्रश्न, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम आखिरकार कब आरंभ हुआ? 2 अक्टूबर 1950, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन या फिर 2 अक्टूबर 1953। तो कब हुआ सामुदायिक विकास कार्यक्रम, कब चालू हुआ था? यह हुआ था आप लोगों का 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन, ऑप्शन नंबर सी को। 35 नंबर पर हम आते हैं, निम्नलिखित में से कितनी अवधि तक मंत्री संसद अथवा राज्य विधानमंडल का सदन बन, सदस्य बने बिना अपने पद पर रह सकता है? मतलब अगर कोई मान के चलो कि किसी को कोई, मतलब मान सिंपल बात करते हैं, अगर किसी को मुख्यमंत्री बना दिया जाए, ठीक है, और उसके पास किसी भी सदन की सदस्यता नहीं है, तो कम से कम उसको छः महीने तक जो है ना, छः महीने के अंदर अंदर सदस्यता लेनी नहीं होगी, नहीं तो उसको मंत-, वो मुख्यमंत्री हो या फिर मंत्री हो वो चला जाएगा पद, ठीक है। छत्तीस नंबर पर हम आते हैं, निम्नलिखित में से किस समिति ने 1997 में स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया? तो क्या लगता है, ठीक है, प्रश्न अच्छा है, तो यहाँ पे क्या होगा? बलवंत राय मेहता ने दिया, अशोक मेहता ने दिया, किसने दिया? ये दिया था किसने? अगर हम बात करें क्या लगता है यहाँ पे किसने दिया, आप प्रश्न बताइए। ये दिया था आपके बलवंत राय मेहता, ऑप्शन नंबर एक। थर्टी सेवन नंबर पर हम आते हैं, राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है, यह कथन किसने कहा है? के एम मुंशी ने कहा है, वी एन राव ने कहा है, हृदयनाथ कुंजरू ने कहा है, या फिर के एम नाम्बियर ने कहा है। तो राष्ट्रपति का आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ में धोखा है, ये बात करने और ये बात बोली हृदयनाथ कुंजरू, ठीक है, हृदयनाथ कुंजरू ने बोली है। उन्होंने अपने हृदय से बात बोली कि राष्ट्रपति संविधान के साथ में धोखा कर रहे हैं अपनी आपातकालीन शक्तियों का इस्तेमाल करके। आपातकालीन शक्तियों के बारे में आप जानते हैं, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ।
थर्टी एट नंबर पर हम आते हैं, भारत की संविधान सभा का गठन किया गया। भारत की संविधान सभा का गठन किसके द्वारा किया गया? क्रिप्स प्रस्तावों के अंतर्गत, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के अंतर्गत या फिर माउंटबेटन योजना के अंतर्गत। तो भारत भारत की संविधान सभा का गठन किसके द्वारा किया गया? तो भारत की संविधान सभा का गठन किया गया था कैबिनेट मिशन की योजनाओं के आधार पर 1946 में। 39 नंबर पर हम आते हैं, शिल्पाधिकारम के आखिरकार लेखक कौन है? ठीक है, शिल्पाधिकारम के लेखक कौन है? क्या वो विष्णु स्वामिनी है या फिर करिकल है या फिर इलगो वदिगल है या फिर पर्णर है? तो आखिर अगर हम बात करें इसके कौन है, ये संगम साहित्य का एक महत्वपूर्ण महाकाव्य है। अगर पूछा किसका है तो संगम साहित्य का, ठीक है, संगम काल का एक साहित्य का है, काफ़ी महत्वपूर्ण महाकाव्य है। और इसके लेखक कौन है? इसके लेखक है करिकल, करिकाल। अब ये उनका पूरा नाम नहीं है, उनका पूरा नाम क्या है? उनका पूरा नाम है महान, ये पूरा नाम ही है, ठीक है, इनका पूरा नाम ही है। ये कौन से राजा थे? ये आपके चोल नरेश थे, ये चोलों के राजा थे ये। चालीस नंबर पर हम आते हैं, प्राचीन भारत के एक महान शिक्षा केंद्र विक्रमशिला महाविहार की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त ने की थी, हर्षवर्धन ने की थी, धर्मपाल ने की थी और लक्ष्मण सेन ने की थी। तो आखिरकार विक्रमशिला महाविहार की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ये जो की गई थी बिल्कुल सिंपल है, ये जो की गई थी किसके द्वारा की गई थी? कि धर्मपाल के द्वारा, ठीक है, धर्मपाल के द्वारा की गई थी, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, धर्मपाल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। और ये कहाँ पर है? बिहार प्रांत के भागलपुर जिले में है, ठीक है, बिहार के भागलपुर जिले में, ठीक। आज हम लोग फोर्टी वन नंबर पर हम आते हैं, भारत में चिश्तिया सूफी मत को स्थापित किया था, किसने किया था? ख्वाजा बरुद्दीन ने, ख्वाजा मोइनुद्दीन ने, शेख बरुद्दीन जकारिया ने, शेख अहमद सरहिंद ने। तो भारत में चिश्तिया सूफी मत को स्थापित किसने किया था? ये किसने किया था बताएंगे आप लोग। ये थे मोइनुद्दीन चिश्ती ने, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। 42 नंबर पर हम आते हैं, दिल्ली की कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में प्रसिद्ध लाहौर स्तंभ किसकी स्मृति में है? अशोक, चंद्रगुप्त द्वितीय, अनंगपाल या फिर हर्ष, ठीक है। तो ये कहाँ किसकी में? ये चंद्रगुप्त द्वितीय के में है। और ये कहाँ पर है? मेहरौली, दिल्ली में जगह है मेहरौली, मेहरौली नामक स्थान पर, ठीक है। फोर्टी थर्ड नंबर पर हम आते हैं, मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से, मतलब अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ लेकर के आया था? तो आखिरकार मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ लेकर के आया था?
दिल्ली से वो लेकर के आया था कहाँ पे? दौलताबाद, ऑप्शन नंबर है, ठीक है। इसे महामूर्ख कहा जाता है और इसके मरने पर एक कवि ने कहा, आपको बताना किसने कहा? उसने कहा राजा को अपनी प्रजा से, प्रजा को अपने राजा से मुक्ति मिली। ये किसने कहा, आप जरूर बताइए। 44 नंबर पर 21 जनवरी को आखिरकार किसका जन्मदिन मनाया जाता है? 21 जनवरी को किसका जन्मदिन मनाते हैं? 21 जनवरी को किसका जन्मदिन मनाते हैं? ये मनाते हैं हम लोग गुरु गोविंद सिंह का, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए गुरु गोविंद सिंह का मनाते हैं। इनका जन्म सोलह सौ पचहत्तर, इक्कीस जनवरी सोलह सौ पचहत्तर में हुआ था। 45 नंबर पे, असल में 45 का नंबर नहीं है ये नंबर तो कहीं ज़्यादा है, ठीक है, मुझसे कहीं पे नंबर की मिस्टेक हो गई है तो इसलिए आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है। 50 से ज़्यादा प्रश्न है। आखिरकार आपको ये बताना है इनमें से सही तरीके से घटना पहले कौन सी घटी, ये बताना है। पहले कौन सी घटना घटी, बाद में कौन सी घटी, ये बताइए। सी राम गोपालाचारी, बेबेल योजना, ठीक है, माउंटबेटन योजना, कैबिनेट मिशन योजना। तो आखिरकार पहले कौन सी घटी ये बताएँगे आप लोग, ठीक है। यहाँ पे चलिए, शायद आपको दिख नहीं रहा होगा इस इमेज की वजह से, तो बताएँगे आप लोग ये 46 नंबर का, 45 नंबर का प्रश्न कौन सा, मैं फिर भूल गया। तो अगर हम बात करें, देखो यहाँ पे ए वाला मतलब एक दो तीन चार, सी रा सी राजगोपालाचारी योजना कब आई थी? ये हुई थी नाइनटीन फोर्टी उन्नीस सौ चवालीस में। बेवेल मिशन 1945 में, ठीक है। माउंटबेटन योजना 1946 में, माफ कर 1947 में, ठीक है। और अगर हम बात करें कैबिनेट मिशन कब आया था, कैबिनेट मिशन आया था 1946 में, ठीक है, उन्नीस सौ छियालीस। तो इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा, ठीक है, ये वाला, ठीक है। ये एक दो, रुकिए रुकिए, ये जो है ना आपका जो प्रश्न होगा बिल्कुल नहीं, एक गड़बड़ लग रही है। सी राजगोपालाचारी ऑप्शन नंबर मतलब ये उन्नीस सौ चवालीस में, ठीक है। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, बिल्कुल सीक्वेंस है ये, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका ये वाला, ठीक है। और रुकिए, ये तीसरी के जगह चौथा आएगा, ठीक है, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। और पहला, हाँ भी ये जो तीसरा वाला से पहला दूसरा चौथा तीसरा, क्योंकि जो कैबिनेट मिशन था वो उन्नीस सौ छियालीस में आया था। माउंटबेटन योजना भारत के पार्टिसिपेशन से संबंधित थी, तो ये आता आपका 1947 में, तो ये यहाँ पे गड़बड़ी ना हो इसलिए ध्यान रखना। 47 नंबर पर माते देखिए, जब मुझसे गलती यहाँ पर हो सकती है तो आपसे गलती पेपर में होंगी, तो इसीलिए कह रहे हैं कि आप लोग थोड़ा सोच समझ करके पेपर में ऑप्शन को टिक लगाना, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किनकी गिरफ्तारी के विरोध में अमृतसर के जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 को एकत्रित हुए थे? ये हम बहुत बार कर चुके हैं, डॉक्टर सत्यपाल और Saifuddin Kitchlew, option number D के विरोध में। उनचास नंबर पर हम आते हैं, लिखा हुआ देव समाज के संस्थापक आखिरकार कौन था? देव समाज का संस्थापक कौन था? देव समाज के संस्थापक थे शिव नारायण अग्निहोत्री, ऑप्शन नंबर, ठीक है। देवों के देव कौन है? ये है शंकर भगवान। शंकर भगवान में शिव बोलते हैं, ठीक है। तो शिव नारायण अग्निहोत्री। तो आजकल इतने प्रश्न करते हैं, प्रश्न असल में आपके काफ़ी ज़्यादा थे, ठीक है। बट क्या होता है कि कभी-कभी नंबर जब मोबाइल से क्लास हो नंबरों का ध्यान नहीं रहता है, ठीक है। तो अब हम मिलेंगे रात को साढ़े नौ वाली क्लास में। तो ये आप देख सकते हो कल जो वी एल ओ ड्यूटी थी, हाँ उसमें मैंने काम किया और कल सुबह सुबह चार बजे से लेकर के रात के नौ बजे तक लगातार जागे हैं, मतलब काम किया है। तो सुबह मैं पाँच बजे के आसपास अपने वहाँ पहुँच गया था सेंटर बूथ पे, तो वहाँ पे वोटिंग करवाई और उसके बाद में घर आए नौ बजे, और उसके आने के बाद भी क्लास दी थी। तो अब हम मिलते हैं रात को साढ़े नौ वाली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching, धन्यवाद, ठीक है, बाय।